हेलो एवरीवन, तो लास्ट क्लास में हमने जो देखा था वो ये देखा था कि कैसे आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशन हुआ है और फ्रांस के जो राजा लुइस सिक्सटीन हैं उनको कैसे थर्ड स्टेट वालों ने जो अपनी नेशनल असेंबली बनाई है उसके आगे झुकना पड़ा। आपको नेशनल असेंबली के बारे में अच्छे से लास्ट क्लास में बताया था कि कैसे थर्ड स्टेट वाले लोग टेनिस कोर्ट में मिलते हैं, टेनिस कोर्ट में मिलके वो अपने ग्रुप को एक नाम दे देते हैं नेशनल असेंबली। तो अभी तक फ्रेंच में जो एक स्टेट जनरल हुआ करती थी जिनकी सलाह से राजा सारे काम किया करते थे, टैक्सीज या लॉ से रिलेटेड काम किया करते थे, वही अब नेशनल असेंबली में कन्वर्ट हो चुकी है। क्योंकि जब थर्ड स्टेट वाले प्रोटेस्ट करते हैं तो उसके आगे राजा को झुकना पड़ता है और राजा इस बात पे एग्री करते हैं कि चलो मान लिया कि आपकी जो नेशनल असेंबली है उसको हम रिकॉग्निशन दे देते हैं कि अब हम नेशनल असेंबली के अकॉर्डिंग चलेंगे, गवर्नमेंट नेशनल असेंबली के अकॉर्डिंग चलेगी और मेरी जो पावर है, कौन कह रहे हैं, राजा लुइस सिक्सटीन कह रहे हैं कि मेरी जो पावर है वो आपके द्वारा बनाए हुए संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलेंगी, यानी कि अब अगर मेरी पावर्स पर भी लिमिट लगती है तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। तो क्या-क्या हुआ था उस रेवोल्यूशन में, उस आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशन में, ये मैं आपको लास्ट क्लास में पढ़ा चुका हूँ। अगर आपने लास्ट वीडियो सेशंस अभी तक नहीं देखे हैं तो पहले उनको देख लीजिए। तो करते हैं हम कंटिन्यू, बढ़ते हैं इस वीडियो सेशन की ओर, इस क्लास की ओर। तो अब देखिए फाइनली हुआ क्या, उस आउट, उस आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशन का फाइनल रिजल्ट क्या निकला कि अब फ्रांस के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की हो चुकी है। मोनार्की अब भी है, यानी कि वहां पे जो राजा का जो शासन है, मोनार्की मैं आपको कई बार बता चुका हूं, राजा का शासन या फिर किंग रूल उसको बोल देते हैं मोनार्की। अभी भी वहां पे किंग रूल चल रहा है, लेकिन अब वहां पे किंग के पास अनलिमिटेड पावर्स नहीं है, यानी कि अब वो अपनी मर्जी से शासन नहीं करना कर सकता, अब उसको नेशनल असेंबली के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा और कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। यानी कि राजा का शासन अब भी है, लेकिन अब वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है। किसके अकॉर्डिंग है? संविधान के अकॉर्डिंग है। तो अब हमने संविधान के बारे में पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से निकल के आएंगे। The National Assembly completed the drafting of the Constitution in 1791। अब आपको पता है जो रेवोल्यूशन की डेट है वो 14 जुलाई 1789 है। उसके दो साल बाद 1791 में एक जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेंच का बनने वाला है, नेशनल असेंबली ने उसकी ड्राफ्टिंग को कंप्लीट कर दिया है। और उस कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि किस तरह राजा की पावर्स के ऊपर लिमिट लगाई जाए ताकि वो अपनी मनमानी करने से पीछे हट जाए और जो सही है, जो सबका डिसीजन हो, जो पूरी नेशनल असेंबली का डिसीजन हो, उसी के अकॉर्डिंग राजा डिसीजन ले। These powers, instead of being concentrated in the hands of one person, were now separated and assigned to the different institutions.
अब ये पावर्स जो हैं सिर्फ एक पर्सन के हाथ में नहीं रही, जो कि पहले सिर्फ राजा के हाथ में हुआ करती थी। अब ये बंट चुकी है। किसमें बंट चुकी है? The legislature, executive and judiciary. Legislature मतलब विधायिका, एग्जीक्यूटिव मतलब कार्यपालिका और जुडिशरी मतलब न्यायपालिका। तो अगर आप देखो आज अपने इंडिया को देखो, क्या आपको इंडिया में भी यही तीन चीज़ें नहीं देखने को मिलती? तो यही एक कारण है हम फ्रेंच की हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं। मैं आपको लास्ट क्लास में भी बताया था कि इस हिस्ट्री से ही इंस्पिरेशन लेके हम क्या कर रहे हैं, हमने अपने देश को बनाया है, अपनी गवर्नमेंट को बनाया है। जो भी अच्छी चीज़ें हमें बाहर की फॉरेन की हिस्ट्री से समझ आई है, हमने उनसे सीख के अपने देश का एक बहुत ही बढ़िया कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया है। तो आपको पता होगा कि Indian constitution one of the best constitution है और सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है जो लिखित फॉर्म में है, यानी कि रिटर्न है। अगर आपके पास कभी क्वेश्चन भी आता है कि कौन सी ऐसी कंट्री है जिसका सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है और जो रिटर्न में है, तो वो इंडिया होगी। तो वहाँ की गवर्नमेंट भी अब तीन पार्ट्स में डिवाइड हो चुकी थी। लेजिस्लेचर यानी कि कार्यपालिका, जिनका का, जिनका काम विधायिका, सॉरी लेजिस्लेचर मतलब विधायिका, जिनका काम है कानून को बनाना, एग्जीक्यूटिव यानी कि कार्यपालिका, जिनका काम है उस बनाई हुई लॉ को इंप्लीमेंट करना, और जुडिशरी यानी कि न्यायपालिका जो एनालाइज करती है कि कोई भी जो लॉ बन रही है, कानून बन रहा है, कहीं वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ ना हो, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग हो। तो इसी तरह ही फ्रांस में अब क्या बन चुकी है, constitutional monarchy. The constitution of 1791। अच्छा, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास 100% इस चैप्टर में से निकल के आएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन कब बना था, 1791 में बना था French constitution. The constitution of 1791 vested the power to make laws in the National Assembly which was indirectly elected. Indirectly elected का मतलब क्या होता है, इसका मैं मतलब आपको बताता हूं। इसको हम प्रत्यक्ष चुनाव या अप्रत्यक्ष चुनाव भी बोल दिया करते हैं। इनडायरेक्टली देखो, पहले आप इस फिगर को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे पहले तो नीचे लिखे हुए हैं passive citizens. Passive citizen French nation के उन सिटीजन्स को, उन नागरिकों को बोला गया जिनके पास वोटिंग के अधिकार नहीं है, यानी कि जो लोग वोट देंगे उनको एक्टिव सिटीजन बोला गया है। और जो वोट नहीं देंगे उनमें कौन-कौन से आ रहे हैं, उसमें 25 साल के नीचे के युवा लोग आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं और वुमेन्स आ रही हैं। यानी कि वुमेन्स को अभी भी वोट देने का अधिकार नहीं है, महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं है। एक्टिव सिटीजन किनको बोला गया, जो वोट दे पाएंगे। अब ध्यान से देखिए, एक्टिव सिटीजन पहले किनको वोट दे रहे हैं, वो यहाँ पे उन्होंने वोट दी, लेकिन उन्होंने किनको चूज किया, इलेक्टर्स को चूज किया, जिनमें करीब करीब पचास हजार लोग हैं। अब इन इलेक्टर की फिर से वोटिंग हुई, तब चुनी गई नेशनल असेंबली। तो इसको इनडायरेक्ट क्यों बोला गया? अगर ये जो एक्टिव सिटीजन है, अगर ये डायरेक्ट नेशनल असेंबली को चूज करते तब हम इसको क्या बोल देते कि ये डायरेक्ट है, लेकिन इन्होंने पहले चूज किया किसको, इलेक्टर्स को। इन इलेक्टर्स ने फिर फर्दर चूज किया नेशनल असेंबली को, इसलिए इसको बोला गया है इनडायरेक्ट इलेक्शन। I hope आपको ये चीज़ अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर कुछ भी डाउट रहता है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। तो फाइनली जो नेशनल असेंबली 745 मेंबर जिसमें है वो चुनी गई है। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एग्जीक्यूटिव यानी कि कार्यपालिका, और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है नेशनल असेंबली ये काम करेगी लेजिस्लेचर का, यानी कि विधायिका का। यानी कि कोई भी लॉ बननी है, कोई भी टैक्स से रिलेटेड लॉ बननी है या देश की कोई और लॉ बननी है, वो काम किसका है? लेजिस्लेचर का, नेशनल असेंबली का। उसको फाइनल अप्रूवल कौन देगा? राजा देगा। तो वो किसका काम कर रहा है? कार्यपालिका, यानी कि एग्जीक्यूट करने का। और उसके बाद एक अलग से एक बॉडी है जुडिशरी, जिसको हम बोल देते हैं न्यायपालिका। जैसे आज आपके देश में कोर्ट वगैरह होते हैं, तो उनका काम है ये चेक करना कि जो भी हो रहा है वो देश के संविधान के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर नहीं होता था उस पर वो स्टे लगाने की पावर भी रखते हैं। कौन रखते हैं? जुडिशरी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि इलेक्टर्स ने नेशनल असेंबली को चूज किया। अब नेशनल असेंबली के पास ही कंट्रोल है मिनिस्टर्स का, जो फाइनल मिनिस्टर्स बने हैं, जो राजा के साथ जिनकी मीटिंग्स होंगी। तो वो जो मिनिस्टर्स हैं, जैसे आज आपके देश में कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, इसी तरह ही एग्जीक्यूटिव किंग के ऊपर भी जो मेन कंट्रोल है वो नेशनल असेंबली का है, यानी कि किंग जो है अपनी मनमानी नहीं कर सकता किसी भी पावर को यूज़ करने में। और बदले में किंग के पास कुछ वीटो पावर्स हैं, उसकी डिटेल में हमें अभी जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको ये बेसिक स्ट्रक्चर समझ आ जाना चाहिए कि अब फाइनली 1791 में फ्रेंच सोसाइटी कैसी बन चुकी है, फ्रेंच गवर्नमेंट कैसी बन चुकी है। तो उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। Not all citizens however had the right to vote. हमने अभी पढ़ा कि सभी के पास वोट देने का अधिकार नहीं है, जिनको पैसिव सिटीजन बोला गया है। जैसे किन के पास वोटिंग अधिकार है? जो 25 साल से ज़्यादा हैं and paid taxes equal to at least three day of labourers wage. ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए कि जो 25 साल से ज़्यादा हैं उन सबके पास भी वोटिंग राइट नहीं है। <clears throat> किन के पास है? जो टैक्स पे करते हैं। उनको मिनिमम कितना टैक्स पे करना होता है? जो वहाँ पे लेबर के रूप में कार्य कार्य करते हैं उनकी जितनी तीन थ्री डेज की सैलरी होती है वो मिनिमम अगर उसके उसके जितना टैक्स अगर वो पे करते हैं तभी उनको वोट डालने का अधिकार दिया जाएगा, अदरवाइज उनके पास कोई वोट डालने का अधिकार नहीं है। और जिन लोगों के पास वोट डालने का अधिकार है वो एक्टिव सिटीजन है। यहाँ से आपको एक और चीज़ समझ आ रही होगी, इसका मतलब अभी भी जो गरीब लोग हैं उनको वोट डालने का अधिकार भी नहीं मिला, चाहे वो पच्चीस साल से ज़्यादा के हैं, क्योंकि गरीब लोग कहाँ से टैक्स पे करेंगे, उनका तो घर का गुजारा ही बड़ी मुश्किल से चलता होगा। They were entitled to vote. The remaining men and all women were classed as passive citizen. तो बाकी बची महिलाएं और जो लोग वोट बाकी नहीं दे सकेंगे उनको हमने पैसिव सिटीजन बोल दिया है। To qualify as an elector and then as a member of the assembly, a man had to belong to the highest bracket of taxpayer. अब अगर आप इन इलेक्टर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं या नेशनल असेंबली का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपको भी हाईएस्ट टैक्स पेइंग लोगों में शामिल होना जरूरी है, यानी कि ऐसे लोग जो टैक्स अच्छा खासा टैक्स पे करते हैं। यानी कि एक चीज हमें समझ आ रही है, अभी भी फ्रेंच के अंदर इक्वालिटी यानी कि समानता नहीं आई है। अभी भी जो सरकार चलाने का अधिकार है वो कहीं ना कहीं सिर्फ अमीर लोगों के पास है, गरीब लोगों के पास नहीं है।
The constitution began with the declaration of the rights of man and citizen. जैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन शुरू हुआ तो कुछ बेसिक राइट, बेसिक अधिकार दिए गए सभी नागरिकों को, सभी वहाँ पे रहने वाले लोगों को। कौन-कौन से राइट्स हो सकते हैं यहाँ पे आपने याद रखने हैं, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बन के आएगा। क्या क्वेश्चन बन के आएगा कि जो 1791 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसने कौन-कौन से राइट दिए। जैसे फर्स्ट यहाँ पे है right to life. Right to life का मतलब होता है जीने का अधिकार। जीने का अधिकार मतलब कि कोई बिना बात के ऐसा कोई कार्य नहीं कर सकता जिससे आपकी जिंदगी के ऊपर बात आए। कोई किसी के पास ये अधिकार नहीं है कोई वो आपसे आपसे आपका जीवन छीन ले। आपके पास आज़ादी से जीने का अधिकार है। फ्रीडम ऑफ स्पीच, आपके पास बोलने की आज़ादी है। फ्रीडम ऑफ ओपिनियन, आपके पास अपने विचार व्यक्त करने की आज़ादी है। जो भी आप अपने ओपिनियंस हैं वो सरकार के सामने रख सकते हो। ऐसा पहले नहीं होता था। पहले कोई राजा के खिलाफ नहीं बोलता था, बोलता था तो उसको सजा हो जाती थी। लेकिन अब कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या कर दिया है, सबको, चाहे वो गरीब है, अमीर है, कोई भी है, चाहे वो महिला है, पुरुष है, बच्चा है, सबको बोलने का अधिकार है, अपने विचार व्यक्त करने का अधिकार है। इक्वेलिटी बिफोर लॉ, फोर्थ क्या है, इक्वेलिटी बिफोर लॉ, यानी कि कानून के सामने सब लोग एक समान हैं, कानून के सामने सब लोग एक समान हैं। They were established as natural and inalienable rights. इनको ऐसा अधिकार जनता को दे दिया गया कि ये एक नेचुरल राइट्स हैं, ये हर सिटीजन को मिलेंगे और इनएलिनेबल हैं, इन राइट्स को कोई भी वायलेट नहीं कर सकता, कोई ख़त्म नहीं कर सकता। तो ये चार राइट आपने देने हैं। यहाँ से आपके क्वेश्चन का आंसर निकलेगा कि 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन ने कौन कौन से अधिकार सभी सिटीजन्स को दिए। कौन कौन से दिए? Right to life, freedom of speech, freedom of opinion, equality before law, यानी कि जीने का अधिकार, स्वतंत्रता से बोलने का अधिकार, अपने विचार व्यक्त करने का अधिकार और कानून के समक्ष समानता का अधिकार। कानून के समक्ष समानता का मतलब है कि अगर कोई भी पर्सन सेम क्राइम करता है, मान लो मर्डर करता है, चाहे वो बहुत अमीर इंसान है, बहुत गरीब इंसान है, वो किसी भी सोसाइटी का इंसान है, सबके लिए जो सजा होगी वो सेम होगी। Each human being and these all rights belong to each human being by the birth and could not be taken away. ये सभी अधिकार हर सिटीजन को बाय बर्थ से मिले हैं, ना कि फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट वालों को, हर इंसान को मिले हैं और इनसे को कोई छीन नहीं सकता। It was the duty of the state to protect each citizen's natural right. और ये हर स्टेट की, स्टेट का मतलब यहाँ पे है हर नेशन की ये ड्यूटी बनती है कि वो अपने सिटीजन्स, नागरिकों को दिए हुए इन अधिकारों की रक्षा करे कि कल अगर कोई इन अधिकारों को तोड़ता है या छीनता है तो उसे प्रॉपर सजा मिलनी चाहिए। तो यहाँ से आप समझ चुके हैं कि जो रेवोल्यूशन हुआ 1789 में, उसका रिजल्ट क्या निकला। उसका रिजल्ट निकला कि एक नेशनल असेंबली बनी है 1791 में, उसने क्या बना दिया है, कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया है। उस कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या क्या किया, ये सारा कुछ अभी अभी आपने समझा। I hope आपको ये चीज़ अच्छे से समझ आई होगी।
अब मैं आपको कुछ सिंबल समझा देता हूँ। ये सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन निकल के आएगा, तो इनको ध्यान से आपने समझ के चलना है। इसमें से एमसीक्यू क्वेश्चंस भी निकल सकते हैं। तो देखिए पहला सिंबल क्या है, बहुत ईजी है, आपको एक बारी में याद हो जाएंगे। फर्स्ट है the broken chain. Chains were used to fetter. Fetter का मतलब होता है बांधना या किसी को बंदी बनाना। स्लेव्स, स्लेव्स का मतलब होता है गुलाम या फिर कैदी लोग, ठीक है। A broken chain stands for the act of becoming free. तो आप इस सिंबल को दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप देख के ही समझ रहे हैं कि ये चेन्स जो हैं ये क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं, किसी को बांधना। तो अगर ये चेन टूट गई है तो मतलब ये फ्रीडम को रिप्रेजेंट कर रही है। तो ब्रोकन चेन का मतलब होता है the act of becoming free. Next है the bundle of rods और फेसेस। यहाँ पे ये रोड्स हैं, ध्यान से देखेंगे इनका एक बंडल दिख रहा है और इनको ऐसे बांधा हुआ है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, one rod can be easily broken but not an entire bundle, strength lies in the unity. तो ये चीज ये रिप्रेजेंट कर रही है कि आपने ये बचपन में स्टोरी भी पढ़ी होगी कि अगर कोई एक रोड है उसको तोड़ना बहुत आसान होता है, लेकिन अगर उन्हीं रोड्स का, जिसको एक रोड को तोड़ना बहुत आसान है, लेकिन अगर हम उन्हीं का बंडल बना दें और उनको आपस में बांध दें, उस बंडल को तोड़ना बहुत ही डिफिकल्ट है। इससे ये चीज़ क्या रिप्रेजेंट करती है कि जब आप अकेले हो तो आपको डाउन करना, आपको तोड़ना या फिर आपको नीचे लेके जाना बहुत आसान है, लेकिन जब आप यूनिटी यानी कि एकता में काम करते हो तब आपकी जो स्ट्रेंथ होती है उसको तोड़ना बहुत मुश्किल है। यही बात सोसाइटी पे अप्लाई होती है, यही बात आपकी फैमिली पे अप्लाई होती है कि जितना आप मिलजुल के आ, किसी काम को करते हो तो उतने ही सक्सेस होना ज़्यादा पॉसिबल हो जाता है। The eyes within a triangle, next क्या है, एक रेडिएटिंग लाइट है, एक ट्रायंगल दिखाई गई है, बीच में एक आंख है और उससे रेज बाहर निकल रही हैं। The all seeing eye stands for the knowledge. ये एक ऐसी आई है जो हर डायरेक्शन में देख रही है। ट्रायंगल का मतलब है हर दिशा में देख रही है ये आई। ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, नॉलेज यानी कि ज्ञान। The ray of the sun will dry away the clouds of ignorance. और ये ये जो रेज निकल रही हैं इसमें से, ये ये रिप्रेजेंट कर रही हैं कि ये जो ज्ञान है ये आपकी इग्नोरेंस, अज्ञानता में जो आप जी रहे हो, ये जो ज्ञान है ये उसको हमेशा के लिए दूर कर देगा। तो अगर आपके पास क्वेश्चन आए कि आई क्या रिप्रेजेंट कर रही है, नॉलेज, और ये आसपास जो रेज दिख रही है क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये सन को रिप्रेजेंट कर रही हैं, जिसकी किरणों से जो बादल छाए हुए हैं इग्नोरेंस के, अज्ञानता के या अंधकार के, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। तो I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा ये सिंबल। नेक्स्ट है sceptre, the symbol of royal power. ये तो आपने वैसे भी देखा होगा पुराने राजा की अगर आपने कभी फोटो देखी हो तो वो हैंड में कुछ ऐसा सिंबल, ऐसा कुछ लेके खड़े होते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, सिंबल ऑफ रॉयल पावर यानी कि स्केप्टर। नेक्स्ट है snake biting its tail from to form a ring. एक सांप दिखा रखा है जो अपनी ही पूंछ को खा रहा है, तो एक रिंग के रूप में एक सिंबल बन रहा है।
अब इसका क्या मतलब है कि ना तो हमें कोई बिगिनिंग समझ आ रही है ना एंड, ये ऐसे ही घूमी जा रहा है। तो इस, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Snake biting its tail, symbol of eternity. A ring has neither beginning nor end. Eternity उसको बोलता है, उसको बोला जाता है जिसका ना कोई आदि हो ना अंत हो, जिसकी ना शुरुआत का पता हो ना अंत का पता हो, जो एटर्नल हो। नेक्स्ट है red Phrygian cap, cap worn by a slave upon becoming free. एक गुलाम जब फ्री हो जाता था तो वो इस कैप को पहना करता था। तो रेड कैप भी स्वतंत्रता, फ्रीडम को रिप्रेजेंट कर रही है कि जब कोई गुलाम फ्री हो जाता था तो ये वो रेड कलर की कैप डाला करता था। नेक्स्ट है ब्लू वाइट रेड, यहाँ पे एक लेडी दिखाई गई है, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? The national colours of France. उसके बाद द विंग्ड वुमेन, जिसके एक ऐसी वुमेन जिसके पीछे कुछ पंख लगे हुए हैं, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? Personification of the law. Law बोलते हैं कानून को, पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है जब आप किसी आइडिया को या किसी ऑब्जेक्ट को जब आप ह्यूमन फॉर्म दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप जब पानी को देखते हो तो आप उसको क्या बोलते हैं? जल देवता। तो आप उसको पर्सोनिफिकेशन उसकी कर देते हैं, है तो वो पानी ही, बट आप उसको एक ह्यूमन फॉर्म दे देते हैं, that is also called personification. इसी तरह यहाँ पे कानून को एक ह्यूमन फॉर्म दे दी गई है कि एक विंग्स वाली लेडी। तो अगर आपके पास क्वेश्चन है विंग्ड वुमेन क्या रिप्रेजेंट कर रही है? लॉ को रिप्रेजेंट कर रही है। नेक्स्ट है the law tablet. The law is same for all and all are equal before it. ये एक टैबलेट बनाया गया है उस टाइम का, उस टाइम ऑन इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट तो नहीं होते थे, एक ऑफलाइन टैबलेट बनाया गया है जिस पे सारा कानून लिखा हुआ है। तो ये लॉ टैबलेट ये रिप्रेजेंट कर रही है कि कानून के सामने सब समान है और सभी को कानून इक्वल मानता है। नेक्स्ट है, तो यहीं तक हमारे ये जो पॉलिटिकल सिंबल थे ये बहुत इंपॉर्टेंट थे। अब एक चीज़ हमने बीच में जो है आज की लेक्चर में स्किप की है, the declaration of right of man and citizen. ये एक और सोर्स था जो हमें फ्रेंच की हिस्ट्री से मिलता है। अलग-अलग हिस्टोरियंस ने, अलग-अलग इतिहासकारों ने जब फ्रेंच रेवोल्यूशन के ऊपर रिसर्च की तो उनको अलग-अलग चीज़ें मिली हैं। एक सोर्स हमें ये भी मिला था जो उस टाइम पे लोगों को दिए गए अधिकार को, नागरिकों को दिए गए अधिकार को रिप्रेजेंट कर रहा था। तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो आज का ये वीडियो सेशन हम यहीं तक रखते हैं। I hope आपको हर चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। आप वीडियो को रिपीट भी कर सकते हैं और पिछले वीडियोस को भी लगातार रिवाइज करते रहिए। एनसीईआरटी बुक में से इस चैप्टर को रीड करते रहिए। अगर आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ आ गई तो बस फिर काम हो गया, फिर हमारे लिए चैप्टर बहुत ईजी बन जाएगा। तो मिलते हैं आपसे फिर एक और नेक्स्ट वीडियो सेशन में। So thank you so much for watching.